नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज की 26 जून 2021 और देख लेते हैं इंडियन एक्सप्रेस की इंपॉर्टेंट न्यूज़ और Explained page से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स जो अभी हम डिस्कस करने वाले हैं। फ्रंट पेज पे हम डिस्कस करेंगे ये वाला आर्टिकल जिसमें ट्विटर और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी मिनिस्टर के बीच में जो अभी खींचतान हुई है या बातचीत हुई है उनके अकाउंट को सस्पेंड होने से लेकर जानेंगे मुद्दा क्या है और क्यों इनके अकाउंट को सस्पेंड किया गया था। इसके अलावा दूसरा आर्टिकल हम फ्रंट पेज से डिस्कस करेंगे इंडिजीनस एयरक्राफ्ट कैरियर के बारे में, जो कि अगले साल कमीशन हो जाने के चांसेस बताए जा रहे हैं नेवी में। तो क्या है मुद्दा, जानेंगे पूरा ये। तो दो आर्टिकल तो देखो फ्रंट पेज से हैं। इसके अलावा पेज नंबर फोर पे कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, उनकी समरी लेंगे लास्ट में। एक तो N H A I national highway authority of India को ऑक्सीजन प्लांट लगाने का जिम्मेदारी सौंपी गई है, साथ में दो इंस्टीट्यूशन और हैं उनके बारे में भी देख लेंगे। दूसरा हम देखेंगे राजस्थान कैबिनेट ने लैंड अलोकेशन के लिए पॉलिसी में कुछ चेंजेस अभी अप्रूव किए हैं, लैंड एलोकेशन पॉलिसी ऑफ 2015 में, उसके बारे में भी देखेंगे। तीसरा यहाँ पर आप देख सकते हो कि serum institute of India Novavax जो कि यूएस की कंपनी है, उसका वैक्सीन कैंडिडेट को इंडिया में कोवोवैक्स नाम से लॉन्च करेगी और अप्रूवल लेने की कोशिश करेगी डीजी डीसीजीआई से कि हम बच्चों के ऊपर भी ट्रायल शुरू कर दें, उससे रिलेटेड न्यूज़ है। इसके अलावा लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल जो है चाइना इंडिया के बीच में, उसके ऊपर अब बातचीत के लिए मिलिट्री टॉक्स के लिए अग्रीमेंट हुआ है, अब जल्दी ही बातचीत शुरू हो जाएगी, उसको लेकर के ये आर्टिकल है। तो थोड़ी बहुत चीज़ें हैं, देख लेंगे लास्ट में अगर टाइम मिला तो। इसके अलावा आगे देखें पेज नंबर पाँच पर एक न्यूज़ इंपॉर्टेंट है, वो ये कि फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की ग्रे लिस्ट में पाकिस्तान को मेंटेन रखा जा रहा है, जानेंगे क्या है मुद्दा। वर्ल्ड पेज पे एक न्यूज़ इंपॉर्टेंट है, वो ये कि ड्रैगन मैन एक स्कल मिला था 1933 में, उस स्कल के बारे में अब डिटेल जब पता की जा रही है तो पता ये हो चांसेस हैं कि हमारी स्पीसी होमोसेपियन जो है उसी की फैमिली ट्री में एक और स्पीसी ऐड हो जाएगी। ठीक है, तो ये स्कल है, थोड़ा सा इसकी ब्रीफिंग भी देखेंगे इस आर्टिकल के थ्रू। इसके अलावा इकोनॉमी पेज पे ज़्यादा कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं नहीं, बस एक बार समरी लेंगे पूरे पेज की। Explained page पे तीन आर्टिकल है, तीनों के तीनों इंपॉर्टेंट है, जिसमें पहला तो ये कि अगर टाइगर रिजर्व्स को शट करते हैं, बंद करते हैं, तो उससे क्या फ़ायदा है tigers को, ये देखेंगे। दूसरा देखेंगे यहाँ पर रजिस्टर्ड वैल्यूअर क्या होता है, इसकी डेफिनेशन और ये मुद्दा क्या है वो भी जानेंगे। और तीसरा है कि वेस्ट बंगाल में जो नॉर्दर्न पार्ट है उसमें स्टेटहुड की डिमांड कब कब हुई है, क्योंकि रिसेंट अभी स्टेटमेंट आए हैं बीजेपी के एमपीज़ के द्वारा कि भाई नॉर्थ नॉर्दर्न वेस्ट बंगाल जो है उसको अलग से स्टेट बना दिया जाए। ठीक है, जानेंगे पूरे मुद्दे को। इसके अलावा थोड़ी बहुत स्पोर्ट्स न्यूज़ के ऊपर भी नज़र डाल लेंगे, क्योंकि कमेंट आ रहा था, सबसे लास्ट में स्पोर्ट्स न्यूज़ भी देख लेंगे। ठीक है, चलते हैं फ्रंट पेज पे।
फर्स्ट न्यूज़ है कि ट्विटर ने IT minister के अकाउंट को एक घंटे के लिए सस्पेंड कर दिया, लॉक कर दिया। तो इसमें IT minister के द्वारा ये कहा गया कि जो नए IT rules हैं उनका वायलेशन है ये, और इसके पीछे वजह क्या बताई जा रही है? वजह ये है कि आपको अगर आप मतलब सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के लिए रूल्स में ये लिखा हुआ है कि आप किसी का भी अकाउंट सस्पेंड करोगे तो उसको पहले नोटिस दोगे, फिर उसके बाद में सस्पेंशन फाइनलाइज किया जाएगा। तो उसी चीज़ को लेकर के इन्होंने कहा है कि ट्विटर ने रूल्स को वायलेट किया है। तो ये एक नया फ्लैश पॉइंट अभी निकल के आ रहा है टेंशन में, जिसमें ट्विटर एक तरफ है तो दूसरी तरफ सेंट्रल गवर्नमेंट है। तो देखो होता क्या है, 2017 में रविशंकर प्रसाद जी के द्वारा अपने ट्विटर अकाउंट पे एक मैसेज शेयर किया जाता है। वो मैसेज ऐसा था कि 1971 में बांग्लादेश लिबरेशन में जो इंडिया ने अपनी तरफ से रोल पार्टिसिपेट रोल जो निभाया था, उस चीज़ को वो कमेमोरेट कर रहे थे कि जो जिन्होंने भी शहीदी दी है अपनी इस पूरी लड़ाई में जिसमें हमने बांग्लादेश को लिबरेट कराया, उनके लिए हम शहादत मतलब उनको हम याद करते हैं, उन्होंने बहुत अच्छा काम किया था, मतलब एक ट्रिब्यूट दे रहे थे उनको। तो उसके साथ में इन्होंने एक वीडियो शेयर कर दिया और उस वीडियो को, वीडियो में सिंगर तो देखो ए आर रहमान है, कंपोजिशन भी इंडिया का है, पर उस गाने का कॉपीराइट है वो सोनी के पास में है। अब होता क्या है कि इन्होंने जो वीडियो की क्लिप डाल दी तो ऐसे में कॉपीराइट क्लेम आ जाता है। ये ट्विटर के लिए कहा गया कि ट्विटर, ट्विटर के द्वारा कहा गया कि कॉपीराइट क्लेम आ गया इनकी जो पोस्ट थी 2017 की। अब सवाल सबसे बड़ा एक तो ये आ जाता है कि भाई कॉपीराइट क्लेम अगर आप यहाँ पे डालते हो तो आज तो 2021 चल रहा है, चार साल बाद में क्यों अकाउंट सस्पेंड कर रहे हो? पहली बात तो ये। दूसरी चीज़, अगर कॉपीराइट थी तो आपको नोटिस देना था ना जब आप नए रूल्स के पीछे चल रहे हो। अच्छा, ट्विटर कौन से लॉज के बेसिस पे सस्पेंड कर रहा है इनके अकाउंट के कर पाया? तो देखो ये है DMCA, ये बेसिकली USA में कुछ लॉज हैं, ठीक है, फेडरल लॉज है वहाँ पर। DMCA का फुल फॉर्म है डिजिटल मिलेनियम कॉपीराइट्स एक्ट, ठीक है। इस DMCA act के तहत कॉपीराइट फिक्स किए जाते हैं कुछ इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टीज़ के लिए। जैसे कि यहाँ पर उस गाने की बात करें, उस गाने का वीडियो जो कि ए आर रहमान का गया हुआ है, उसकी कॉपीराइट्स के कॉपीराइट्स हैं वो किसके हाथ में है? सोनी टीवी, सोनी के हाथ में है। तो सोनी ने उस टाइम पे क्लेम किया, ठीक है, तो उसके चलते इनके अकाउंट को ट्यूसडे फ्राइडे को एक घंटे के लिए सस्पेंड कर दिया, लॉक कर दिया, इनको अलाउ ही नहीं किया। तो इन्होंने क्या कहा कि अभी जो नए लॉज आए हैं ना इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के लिए जो रूल्स हैं एथिक्स कोड, तो बोलो उनके में रूल क्लॉज 8 जो है, रूल 4 क्लॉज 8, उसका ग्रॉस वायलेशन है कि आपने ट्विटर अकाउंट होल्डर को कोई इन्फॉर्मेशन नहीं दी और उसके अकाउंट को आपने सस्पेंड करने की कोशिश की या फिर एक बार उसकी अ, मतलब अनएक्सेसिबल बना दिया, ठीक है। तो ये है पूरा मुद्दा। ओके, आगे चलते हैं।
नेक्स्ट जो आर्टिकल है that is aircraft carrier build in India, ये बताया जा रहा है और जल्दी से जल्दी अगले साल कमीशन कर दिया जाएगा। तो डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह जी अभी साउथ इंडियन नेवल फ्लीट की तरफ गए थे, नेवल बेस की तरफ, तो उन्होंने बोला, जो हमारे डिफेंस मिनिस्टर हैं, उन्होंने बोला कि इंडिजीनस एयरक्राफ्ट IAC जिसका नाम है INS Vikrant, बोला नेक्स्ट ईयर नेवी को दे दिया जाएगा, कमीशन कर दिया जाएगा। IAC की बात करें तो ये कोचीन शिपयार्ड के अंडर में अंडर कंस्ट्रक्शन है। पर दुखी दुख की बात यह है कि एक दशक से भी ज़्यादा टाइम हो गया। हमने एक एडिटोरियल में आर्टिकल भी डिस्कस किया था कि चाइना में तीन साल के अंदर एक हेलीकॉप्टर को, तीन साल पहले हेलीकॉप्टर की बात की जाती है कि हाँ हमें नेवी को देना है, और तीन साल के बाद में वो नेवी को हैंडओवर कर दिया जाता है। और हमारे यहाँ पर आप देखो दस साल से भी ज़्यादा हो गया, क्या मतलब इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट है। पर वही चीज़ है, चेस्ट थम्पिंग तो अभी भी चल रही है लगातार कि हाँ जी बहुत जल्दी काम हो रहा है और जल्दी से जल्दी हम इंडिजिनस एयरक्राफ्ट को कमीशन कर देंगे तो हमारे लिए प्राइड की बात होगी और आत्मनिर्भर भारत का ये एक एग्जाम्पल होगा। पर सवाल तो बहुत बड़े हैं, दशक से एक से चल रहा है, ये खुद सरकार पिछले सात साल से काम कर रही है, उसके बावजूद अगर डिले में काम चल रहा है तो कैसे चलेगा। बोले पिचहत्तर साल हो जाएंगे इंडिपेंडेंट हुए हमें, तो उसको कमीशन, उसको हम कमेमोरेट करेंगे इससे। अब करंट देखा जाए ना तो एयरक्राफ्ट करियर मतलब ये मानो कि जो नेवल शिप्स जहाँ से प्लेन्स या फिर हेलीकॉप्टर्स टेक ऑफ करते हैं, लैंड करते हैं, आपने देखे होंगे, उसमें अभी इंडिया की नेवी के पास में सिर्फ एक एयरक्राफ्ट कैरियर है जो कि रशियन ओरिजिन का है, जिसका नाम है INS Vikramaditya है। INS Vikrant जो है उसका अभी काम चल रहा है, ये देखो आप, हमने देखा अभी है ना, ये फिर बाद में कमीशन किया जाएगा I S I N S Vikrant, ठीक है। वैसे INS Vikrant जो पहले पुराने वाला था उसको तो स्क्रैप किया जा चुका है, ठीक है, अब ये नया INS Vikrant होगा, ठीक है। इसके अलावा 2022 तक दिया जाएगा। अब इसमें कौन कौन से जो फाइटर जेट है वो टेक ऑफ करेंगे या फिर वहाँ पर पार्क रहेंगे, जैसे कि मिग 29 के फाइटर एयरक्राफ्ट हो गया, कामो 31 एयर अर्ली वार्निंग हेलीकॉप्टर हो गया, ऐसे ही MH-60R जो कि जल्दी ही कमीशन कर लिया जाएगा, ये भी मल्टी रोल हेलीकॉप्टर है। तो बोला इस तरीके से हम नेवी को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बना देंगे। इसके अलावा ये जो एयरक्राफ्ट करियर होगा ऑफेंसिव और डिफेंसिव दोनों काम करेगा, मतलब कि किसी के अटैक करना है तो भी हम तैयार हैं, कोई हमारे ऊपर अटैक करे तो हम डिफेंड करने के लिए भी रेडी हैं। एंटी सबमरीन एयरबोर्न सिस्टम इसमें रहेगा, इसी तरीके से वार्निंग सिस्टम भी इसमें एडवांस टेक्नोलॉजी बेसिस पे रहेगा। IAC की बात करें तो 75% जो है इसका कंटेंट, ठीक है, वो इंडिजीनस है, डिज़ाइन किया हुआ है हमारा खुद का। इसके अलावा अभी रिसेंटली एक न्यूज़ हमने देखी थी P75I project से रिलेटेड, जिसमें चार इंडी सॉरी छः इंडिजीनस सबमरीन्स का प्रोडक्शन होगा। देखो P75 तो ऑलरेडी चल रहा है, ये भी सबमरीन्स को प्रोडक्शन से रिलेटेड ही है, और P75I है वो छः और की है। तो ऐसे करके टोटल इसमें अलग अलग ये प्रोजेक्ट है दोनों, है ना, कंफ्यूज मत हो जाइए। और है दोनों के दोनों सबमरीन के प्रोडक्शन, प्रोडक्शन से रिलेटेड ही, ये ज़रूर ध्यान रखिए। पी सेवेंटी फाइव और P seventy five I. P seventy five के अंडर में तो तीन से चार जो सबमरीन्स हैं उनको इंडक्ट भी किया जा चुका है। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताओगे उन सबमरीन्स के नाम बताओगे प्रोजेक्ट सेवेंटी फाइव के अंडर में जो ऑलरेडी नेवी को दिए जा चुके हैं, ठीक है। इसके अलावा आप देख सकते हो कि बेसिन ट्रायल हो कंप्लीट हो जाएगी नवंबर दो हज़ार बीस में, बोला बेसिन ट्रायल कंप्लीट होने के वो स्कोप था, ठीक है, नेवी के द्वारा बोला गया। फिर उसके बाद में देखो एक्सपेक्टेशन तो ये है कि आने वाले साल महीनों के अंदर फाइनल हो जाएगा पूरा कंप्लीट। तो एक ट्रायल जो होता है ना वो सारे हो जाएँ तो ठीक रहेगा। फिर उसके बाद में ये है कि एशिया की लार्जेस्ट नेवल बेस की बात करें तो ये कोची नेवल बेस क्रिएट कर रहे हैं, जो सदर्न हमारा नेवल बेस है वहाँ पर, ठीक है। ये देखो naval forces peace security prosperity इनके लिए काम करेगी। ये तो एकदम डेकोरेटिव वर्ड है, आप देख ही सकते हो। गलवान में जब लास्ट ईयर जो कॉन्फ्लिक्ट हुआ था चाइनीज़ ट्रूप्स के साथ में, तो उसमें इंडिया ने अपनी तरफ से डिप्लॉयमेंट पूरा प्रॉपर रखा था, ये बताया जा रहा है, ठीक है। और एक चीज़ यहाँ पर आप देखो कि करवर नेवल बेस ये है, ठीक है, साउथ इंडिया में नेवल बेस है वो करवर नेवल बेस है, जहाँ पर हमारे डिफेंस मिनिस्टर विजिट पे गए। और आप देखो कि इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट वहाँ पर इस किया जा रहा है अंडर प्रोजेक्ट सी बर्ड। अगर आपसे कोई पूछे प्रोजेक्ट सी बर्ड किससे रिलेटेड है, तो नेवी में इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट से रिलेटेड है। ऐसे क्वेश्चन बनते हैं प्रीलिम्स में सीधे, ये ध्यान रखें आप, ठीक है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट न्यूज़ हम आ गए पेज नंबर फोर पे। वहाँ पर National Highway Authority of India को ऑक्सीजन प्लांट स्टैब्लिश करने के लिए एंट्रस्ट किया है, that means जिम्मेदारी दी गई है। तो National Highway Authority of India और उसके साथ साथ में दो और एंटिटीज़ हैं जिनका नाम आप देख सकते हो, सेंट्रल पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट और दूसरा है नेशनल बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन कॉरपोरेशन। ये दो और साथ में लीड करेगा कौन, National Highway Authority of India. ये मिलकर के पीएम केयर फंड से पैसा लेंगे और फिर उसके बाद में ऑक्सीजन प्लांट्स का कंस्ट्रक्शन किया जाएगा। तो ये है मेन बात, आप ध्यान रखोगे। पाइपलाइन का भी इसमें प्रोविज़न है कि पाइपलाइन बनाई जाएगी, प्लांट बनाए जाएंगे, ठीक है। तो ये दो पैराग्राफ इस आर्टिकल के इंपॉर्टेंट थे, वो देख लिए। बाकी तो फैक्चुअल चीज़ें वो हमारे कोई काम की नहीं है। आगे चलते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है एलएसी स्टैंड ऑफ, जिसमें इंडिया और चाइना की मिलिट्री सामने सामने है। तो देखो चाइना एग्री हो गया है बातचीत करने के लिए कि हाँ मिलिट्री टॉक्स आगे बढ़ाई जाए और जल्दी से जल्दी रेजोल्यूशन फाइनल आउट हो सके। देखो अभी तक बाईस राउंड की मीटिंग्स हो चुकी हैं working mechanism for consultation and coordination of India China border affairs W M C C की। अगर आपसे कोई पूछे डब्ल्यू एम सी सी रिसेंटली एक entity न्यूज़ में थी, ये किससे रिलेटेड है, तो India चाइना बॉर्डर इशू के ऊपर बातचीत करने के लिए ये मैकेनिज्म है, ध्यान रखें आप। तो ऐसे में twelfth round of senior commanders की मीटिंग, ठीक है, उसके लिए अभी बातचीत हो रही है, बातचीत होने वाली ही है। तो ये चीज़ ठीक है कि हाँ सीनियर लेवल पे अगर बातचीत हो तो ये जो एस्केलेशन है, टेंशन है, उसमें आगे बढ़ा जा सके इसको रिजॉल्व करने के लिए। देखो चाइना और India के बीच में ऑलरेडी 1993 1996 के जो एग्रीमेंट्स हैं ना, जिसमें मैंडेट्स हैं कि दोनों लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल को स्ट्रिक्टली रिस्पेक्ट करेंगे, ऐसा नहीं कि वो ब्रीच करेंगे इस लिमिट को। वो ब्रीच कर दी थी इन्होंने कब, पिछले साल जब कोविड नाइन्टीन से फाइट फाइट हमारी शुरू हुई थी, और उधर इधर आप देखोगे गलवान वैली में जो कॉन्फ्लिक्ट हुआ था और ईस्टर्न लद्दाख में जो एक एग्रेशन दिखाया था चाइनीज़ मिलिट्री ने, उससे रिलेटेड, ठीक है। और पेंगोंग शो में तो देखो डी एस्केलेशन हो गया था पिछले साल, मतलब रिसेंटली हुआ ही था, हमें पता है इसी साल में। अब देखते हैं आगे कहीं अभी भी कुछ पॉइंट्स ऐसे हैं जो फ्रिक्शन पॉइंट्स हैं, वहाँ पर अभी भी आमने सामने खड़ी है मिलिट्रीज, और चाइना अपना वहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट नहीं रोक रहा है अभी भी, ये एक पॉइंट जानने वाला है। आगे चलते हैं, अगली न्यूज़ है पाकिस्तान अभी भी लगातार फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की ग्रे लिस्ट में मेंटेन्ड है। अब एक चीज़ मैं बता दूं, ब्लैक लिस्ट ग्रे लिस्ट ऐसा कुछ मेंशन नहीं किया हुआ वैसे फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स में, है ना। वहाँ पर जो जो शेड्यूल है या फिर जो भी उनके पास में रूल रेगुलेशंस हैं, वहाँ पर उनके नाम कुछ और ही है। जैसे कि ग्रे लिस्ट है, हम जिसको ग्रे लिस्ट बोलते हैं, उस लिस्ट का नाम है इंक्रीज्ड मॉनिटरिंग लिस्ट, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा मॉनिटर किया जाएगा पर्टिकुलर स्टेट का जिसको भी इस लिस्ट में डाल दिया जाएगा। तो पेरिस बेस्ड ये फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की बात करें तो इसका मेन काम क्या है, अगर मनी लॉन्ड्रिंग होती है या टेरर फंडिंग होती है तो उसको रोकना, ठीक है ना। मनी लॉन्ड्रिंग का मतलब कि जो ब्लैक मनी है या इलीगल मनी है उसको आप सही मतलब प्लस में लेकर के आना चाह रहे हो, या ब्लैक मनी को वाइट में कन्वर्ट कर रहे हो, या फिर जो पैसा गलत तरीके से कमाया हुआ है या जो पैसा वाकई में जिसका कोई रिकॉर्ड ही नहीं है उस पैसे का यूज़ किया जाए, ठीक है, बढ़िया काम करने के लिए या फिर अपने एसेट्स को इंक्रीज़ करने के लिए, तो वो मनी लॉन्ड्रिंग हो जाती है। तो ऐसे में पाकिस्तान को अभी भी ग्रे लिस्ट में ही मेंटेन रखा जा रहा है, जिसको हम बोल रहे हैं इंक्रीज्ड मॉनिटरिंग लिस्ट, ठीक है। वजह कि यूनाइटेड नेशन के द्वारा जो डेजिग्नेटेड टेररिस्ट हैं, जिनमें एक तो हाफिज़ सईद जिसका 26/11 के अटैक में इन्वॉल्वमेंट था, ऐसे ही जैश ए मोहम्मद का चीफ मसूद अजहर, उसका भी India में बहुत सारे टेररिस्ट अटैक्स में हाथ रहा हुआ है। तो इन दोनों को अगेंस्ट में अभी भी पाकिस्तान अच्छे खासे कदम नहीं उठा पाया है। पाकिस्तान को 27 एक्शन आइटम दिए थे, जिनमें से 26 में तो देखो पाकिस्तान ने अच्छा परफॉर्म कर दिया, पर अभी भी ये टेररिस्ट पे जो लगाम लगानी चाहिए ना, वो नहीं हो पा रही। जैसे कि फर्स्ट के लिए मैंने बोला the global anti money anti money laundering and terror financing body है, और इन्होंने ये कहा है कि पाकिस्तान ने एक्नॉलेज, पाकिस्तान ने प्रोग्रेस तो की है पर जितनी प्रोग्रेस करनी चाहिए थी वो नहीं की, जिसमें मेन जो काम है वो ये कि इन टेररिस्ट को जो कि यूनाइटेड नेशन ने डिक्लेयर कर रखे हैं कि हाँ जी ये मोस्ट वांटेड्स में से एक हैं, उन पर लगाम नहीं लगा पा रहा है पाकिस्तान। तो ऐसे में पाकिस्तान को अभी भी ग्रे लिस्ट में ही मेंटेन रखा जा रहा है, ठीक है। और तो बाकी यही थी मेन चीज़ें, कॉमन चीज़ें ही हैं ना, देख लिया, आगे चलते हैं। वर्ल्ड पेज पे न्यूज़ है ड्रैगन मैन, ये एक अभी खोज हुई है, लग, ऐसा लगता है कि ये हमारी जो स्पीसी है होमोसेपियन, उसी फैमिली के ट्री की एक ब्रांच है। अब इसको एक बार आप ध्यान से देखो कि किस तरीके से ये दोनों आईब्रोज के बीच का जो गैप है वो ज़्यादा है, नाक का ये जो स्पेस है ये भी कंपैरेटिवली आपको ज़्यादा दिख रहा है ना, तो थोड़ा सा स्ट्रक, और आंखें देखो एकदम गहरी, ठीक है। ये कुछ इसकी आइडेंटिफिकेशन मार्क है। तो बेसिकली ये मिला कहाँ पर है पहले तो वो जानते हैं हम। तो ये स्कल मिला, इसको ड्रैगन नाम इसलिए दिया है कि चाइना में, नॉर्दर्न नॉर्थ ईस्टर्न चाइना में ड्रैगन रिवर फ्लो करती है और उसी रिवर के पास में एक कुआं, अबंडेंट कुआं, जहाँ पे कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा था, तो वो लगभग 85 फीट, यहाँ पे देखो 85 ईयर्स ओल्ड एक अबंडेंट वेल है, वहाँ से ये खोपड़ी मिली है, ठीक है। ये जो स्कल है ये मिली है। तो ऐसे में इसका नाम ड्रैगन रिवर के नाम पर ही ड्रैगन मैन बोल दिया गया है इसको। अब देखो इसके ऊपर रिसर्च हो रही है और लगता है ऐसा है कि होमोसेपियन जैसे कि हमारी स्पीसी है ना, उसी से इसका रिलेशन कुछ ना कुछ निकल जाएगा। तो ये चीज़ यहाँ पे बताई जा रही है, ठीक है। ये चीज़ आप ध्यान रखें, ड्रैगन रिवर कहाँ फ्लो होती है नॉर्थ ईस्टर्न चाइना में। अच्छा, इसमें जो ये स्कल है ये देखो मैच्योर मेल का मेल का है, ह्यूज ब्रेन, बड़ा सारा दिमाग की साइज़ थी, ऐसे ही मैसिव ब्रोरिज, यहाँ पे ये गैप देख सकते हो, ये बड़ा सारा था, डीप सी डीप सेट आईज, गहरी आंखें, और इसके अलावा बल्बाउज नोज, इसी तरीके से थोड़ा सा फैला हुआ नोज, ठीक है। ये और ये हिडन मिला कहाँ पर, अबंडेंट वेल जो कि पिचासी साल पुराना था वहाँ पर, और एक कंस्ट्रक्शन साइट में जब कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा तब इसका पता पड़ा था। तो ये चीज़ यहाँ पे बताई जा रही है। ओके, आगे चलते हैं। तो चाइना में मिला है ये, आप ध्यान रखें। और ये साइट है उसका नाम है हरबिन, सिटी ऑफ हरबिन नाम है, ये भी आप नाम ध्यान रखोगे लोकेशन का। रिवर का नाम बता ही दिया, ये कुछ इंपॉर्टेंट एक्सेप्ट से वो देखे, आगे चलते हैं। इसके अलावा वर्ल्ड पेज पे एक छोटी सी न्यूज़ ये भी है कि कोविड नाइन्टीन का पहला केस चाइना में अक्टूबर 2019 में आ गया था, ये स्टडीज़ का कहना है, ठीक है। और तो बाकी देखो इतना कुछ इंपॉर्टेंट मुझे लग नहीं रहा जिसको हमें Discuss करने की ज़रूरत हो।
ठीक है, हाँ, एक लीडरशिप का एग्जाम्पल है छोटा सा, भूटान के किंग, ठीक है, यहाँ पर ये देखो ये लंच ले रहे हैं यहाँ पे, जिनका नाम है जिग्मे खेसर नांग नामग्याल नागम्या नाग्याल वांगचुक, जिग्मे खेसर नाग नामग्याल वांगचुक। ये पता है अपने पैरों पर माउंटेन्स पे ट्रैकिंग करते हुए गाँव में रिमोट एरियाज में जा जा करके लोगों को अवेयर कर रहे हैं, क्वारंटीन कर रहे हैं, अवेयरनेस दे रहे हैं। ठीक है, भूटान एक गरीब देश है हम मानते हैं, पर हैप्पीनेस इंडेक्स के अंदर भूटान टॉप पे आने वाले देशों में से हैं, जहाँ पर वहाँ के लोग जितने सेटिस्फाई हैं। ठीक है, अब आपके लिए छोटी सी टास्क आ गई, जब भूटान का नाम ही आ गया तो जो यू यूएन का जो हैप्पीनेस इंडेक्स है ना, उसके बारे में आप मुझे बताओगे, खुद भी पढ़ोगे, मुझे बताना चाहो तो कमेंट बॉक्स में आप बता देना। ठीक है, की पॉइंट्स आप ज़रूर बताओ, ठीक है, डिटेल की ज़रूरत नहीं है, की पॉइंट्स बस टू द पॉइंट, एक एक लाइन एक एक वर्ड के अंदर काम खत्म हो जाए, पता पड़े कि हाँ दो चार लाइनों में तो हैप्पीनेस इंडेक्स कंप्लीट हो गया आपका, इतना होना चाहिए। ठीक है, तो अब ये लीडरशिप का एक एग्जाम्पल है भूटान के किंग का, माउंटेन्स को ट्रैक करते हुए फैटेलिटी काउंट रेट, फैटेलिटी काउंट को चेक करना और उसको डाउन करना कि डेथ रेट मिनिमम से मिनिमम हो, लोगों में अवेयरनेस स्प्रेड करना, क्योंकि एक लीडर जब कोई बात बोलता है तो उसकी बात मानी जाती है। तो ये लीडरशिप का एक एग्जाम्पल है। रिसोर्सेज मैटर नहीं करते आपके पास कितने हैं क्या नहीं है, बस उन रिसोर्सेज का आप बेस्ट यूटिलाइजेशन करोगे तब अच्छे लीडर बनते हो। ठीक है, आगे चलते हैं। इकोनॉमी पेज की बात करें तो इसमें देखो, एक तो पहला तो न्यूज़ ये है कि जिन लोगों की भी कोविड के चलते डेथ हो गई तो उनके जो डिपेंडेंट्स थे, जो भी उनके फैमिली वाले थे, उन लोगों को जो अमाउंट दिया जा रहा है एक रिलीफ के तौर पे, जिसको एक्स ग्रेशिया बोला जाता है, तो उसके, उसमें जो पैसा दिया जा रहा है ना फैमिली को, उसको इनकम टैक्स से रिलीफ देने की बात की जा रही है, या फिर जो भी ट्रीटमेंट के लिए जो भी सहायता प्रोवाइड की गई है उसमें जो खर्चा हुआ है उसमें पूरा टैक्स रिलैक्सेशन दिया जा रहा है। एक तो ये चीज़। दूसरी चीज़, आधार और पैन कार्ड को लिंक करने की बात जो है उसको एक्सटेंड डेट जो है वो उसको एक्सटेंड कर दिया सितंबर थर्टी तक। तो इसमें प्रोविज़न जो है वो देख लो कि मान लो एक एम्प्लॉयर के यहाँ पर काम करते करते किसी एम्प्लॉय की डेथ होती है, फिर वो एम्प्लॉयर अगर अपना पैसा उस एम्प्लॉय की हेल्प करना चाहता है तो चाहे वो कितना भी पैसा दे, एम्प्लॉयर अगर अपने एम्प्लॉय की डेथ के बाद में उसकी फैमिली को कितना भी पैसा दे कोई टैक्स नहीं लगेगा। और उस इंडिविजुअल को कहीं दूसरे रिसोर्सेज से या दूसरे सोर्सेज से पैसा मिलता है इंडिविजुअल की फैमिली को, है ना, तो उसके लिए उनको फिर दस लाख रुपए तक का जो, जो भी हेल्प मिल रही है उसको टैक्स के बॉन्ड, टैक्स के एम्बिट में नहीं रखा जाएगा, मतलब उस दस लाख रुपए तक उसके ऊपर टैक्स नहीं लगेगा। मैं रिपीट कर रहा हूँ, एम्प्लॉयर अगर अपने एम्प्लॉय की फैमिली की हेल्प करता है कोविड के चलते अगर जो भी परेशानी आई उनको ले, उनके, उनके, उनकी वजह से, तो कितना भी पैसा दे सकता है एम्प्लॉयर एम्प्लॉय की फैमिली को, कोई टैक्स नहीं लगेगा उस पर। और अगर वहाँ पर एम्प्लॉयर के अलावा कोई दूसरे सोर्सेज से पैसा आ रहा है, सहायता मिल रही है, तो दस लाख रुपए तक का अमाउंट जो होगा उस पर तो टैक्स नहीं लगेगा, फिर उसके बाद में टैक्स लगेगा। इनकम टैक्स की बात मैं यहाँ पे कर रहा हूँ, ठीक है।
इसके अलावा ईजीएम की बात आ रही है। ईजीएम यहाँ पे जान लो, सिंपल सी बात है, ईजीएम का मतलब होता है एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जनरल मीटिंग, कि कोई भी कंपनी है, अब सिचुएशन ऐसी आ गई कि भाई मीटिंग करनी ज़रूरी है, पर इस टाइम पे कोविड के चलते गैदरिंग नहीं हो सकती एक जगह पे, तो वर्चुअल कॉन्फ्रेंसेस के थ्रू जो मीटिंग होती है उसको मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स के द्वारा ये कहा है कि आपकी जो मिनट ऑफ मीटिंग्स हैं उनको आप मेंटेन रखोगे, मिनट्स ऑफ मीटिंग है, सॉरी मिनट्स ऑफ मीटिंग है, आप उसको मेंटेन रखोगे और साथ में जो आपकी मीटिंग हुई है उसकी वीडियो रिकॉर्डिंग प्रॉपरली रखोगे, जिससे कि आगे कभी ज़रूरत पड़े तो आप काम में ले सको और कहीं पर भी इन्वेस्टिगेशन में वो हेल्प कर सकें। तो यहाँ पर ये जो टर्म है ना ईजीएम, ये आप जरूर ध्यान रखना, ये आगे हमारे काम आएगी, ठीक है। बाकी तो देखो और कुछ इतना काम का है नहीं, ठीक है। एक छोटा सा टास्क है आपके लिए। सेबी ने यहाँ देखो जो ऑल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड्स हैं उनके लिए एक प्रोविज़न अभी इंस्टॉल किया है, वो ये कि मान लो कोई ऑल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड फंड फंड्स का एक ग्रुप है, यूँ मान लो, ठीक है। ऑल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड का मतलब हो गया कि यूँ मान लो ये वेंचर फंड्स हो गए या फिर एंजल जो फंड्स होते हैं वो, तो वो मिलकर के एक ए I F जो है वो दूसरे ए I F में आप इन्वेस्ट कर पाएगा, ये बताया जा रहा है इसमें, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान रखें। देखिए यहाँ पे साइमल्टेनियसली कि अगर वो ए I F किसी प्रोजेक्ट में कोई सिक्योरिटीज़ में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो तो ठीक है, वो तो चलेगा, वो तो नॉर्मल है। बाकी एक ए I F जो है वो दूसरे ए I F में भी साइमल्टेनियसली इन्वेस्ट कर पाएगा, ये प्रोविज़न यहाँ पे बताया जा रहा है, ठीक है। ऑल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड का मतलब ये हो गया, मानो कि एक कंपनी ए को खोलने के लिए पाँच चार जने आते हैं साथ में, पर उनके पास पैसे की कमी है, एक कंपनी में है ना पैसे की कमी है, लगा तो दिए, पर ये ऑल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड वाले क्या करेंगे, इन चारों को अप्रोच करेंगे कि भाई आपका प्लान बताओ, प्लान, या फिर ये चारों इनको अप्रोच करेंगे, प्लान बताया जाएगा, ए, ये ए I F को पसंद आ गया, हाँ जी भाई हम इन्वेस्ट कर देंगे, कोई इशू नहीं है, तो फिर वो पैसा इन्वेस्ट करेंगे इस कंपनी के अंदर, समझ गए। तो ऐसे ऑल्टरनेटिव ही तो हुआ ना एक ये, ठीक है। इसी तरीके से अब ये कंपनी में तो इन्वेस्ट करते ही हैं, अब क्या है कि ए I F एक ए I F दूसरे ए I F में भी इन्वेस्ट करना चाहे तो उसका अलाउ एक तरीके से करना है। ये देखो यहाँ पे alternative investment fund to invest simultaneously in unit of other A I F, that means कि एक ए I F ने जिस कंपनी में डाल रखा है उसके अलावा वो दूसरे ए I F वाली कंपनी के अंदर भी पैसा डाल सकता है, कहने का मतलब ये हो गया, ठीक है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट आर्टिकल है कि पार्क्स को अगर बंद करें तो tigers को उससे क्या फ़ायदा मिलता है। देखो उत्तराखंड के फॉरेस्ट मिनिस्टर हरक सिंह ने अभी कहा है कि वेंसडे से अब दो टाइगर रिजर्व, एक तो कॉर्बेट और राजाजी, ये दोनों के दोनों उत्तराखंड में, लिख लेना आप इनको। बोला टूरिज्म के लिए थ्रू आउट ईयर ये खुले रहेंगे। पहले तो क्या था कि मानसून के चार पाँच महीने ये बंद रहते थे, पर अब ये ओपन कर दिया गया है थ्रू आउट ईयर। तो इससे क्या परेशानियां हो सकती है वहाँ पर जो भी वाइल्ड लाइफ रहती है, और स्पेसिफिकली लोग देखने जाते हैं tigers को, तो tigers को कितना क्या डिस्टर्बेंस होगा, क्योंकि मेटिंग सीजन में अगर वो मेट नहीं करेंगे तो फिर रिप्रोडक्शन कैसे होगा, फिर तो उनकी पॉपुलेशन को और ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी। एक तरफ तो पोचिंग होती है जिसको हम इलीगल हंटिंग बोलते हैं, एक तो उसकी वजह से लगातार इनकी पॉपुलेशन डिक्लाइन कर रही है, और रही सही में आप उनकी मेटिंग सीजन में भी डिसरप्शन कर दोगे तो और ज़्यादा मुश्किलें हो जाएंगी। तो देखो राजा जी में एक तो है राजा जी का झिलमिल और कॉर्बेट का जिरीना जोन, ये तो देखो राउंड द ईयर पहले भी ओपन हुआ करता था, मतलब उसी के अंदर ओपन होती है, ठीक है। और बिजरानी जोन की बात करें तो वो चार महीने बंद रहता था, ये अल, ये वहीं पे है, इन्हीं टाइगर रिजर्व्स के पार्ट हैं ये, ठीक है ना। क्योंकि जोन्स में डिवाइड करना ज़रूरी है नहीं, पूरे एक बहुत बड़े लैंडमार्क्स को कैसे मेंटेन कर पाएंगे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट वाले उस पॉइंट ऑफ व्यू से। अब देखो होता क्या है, ये चीज़ डिपेंड करती है, एक तो फॉरेस्ट की क्वालिटी क्या है कि हाईली डेंस है, डिस्पर्स्ड है, फैला हुआ है, बारिश कितनी आती है वहाँ पर, वो चीज़ें। टोपोग्राफी, पहाड़ी एरिया है, प्लेन एरिया है, वो भी डिसाइड करता है। और क्लाइमेट का मैं बता ही चुका हूँ, टेम्परेचर कितना है, रेनफॉल कितना है, उसके हिसाब से डिसाइड किया जाता है कि किस टाइम पर टूरिस्ट के लिए कोई भी नेशनल पार्क या फिर फॉरेस्ट रिजर्व खुला है या बंद रहेगा, ठीक है। तो ऐसे में ये चीज़ें सीधा सीधा अफेक्ट डालती हैं। अब आप देखो राजस्थान का रणथंभौर नेशनल पार्क की बात करें तो ये नौ महीने तो खुला रहता है, अक्टूबर से जून के बीच में, ठीक है। और बाकी जो मानसून सीजन है, जैसे अब आ गया मानसून तो अब बंद हो जाएगा क्योंकि वहाँ पर बारिश बहुत होती है और मेटिंग सीजन भी है, तो ऐसे में फिर वो उनको प्रिजर्व रखना है कैसे भी करके, जान माल का भी नुकसान ना हो और वाइल्ड लाइफ को भी परेशानी ना हो। इसी तरीके से असम का जो काजीरंगा नेशनल पार्क है वो भी प्रैक्टिकली छः महीने खुला रहता है, छः महीने बंद रहता है। छः महीने क्यों? क्योंकि नॉर्थ ईस्ट में आपको पता है बारिश बहुत होती है, तो ऐसे में ये परिस्थितियाँ, और ब्रह्मपुत्रा में फ्लड सब आने वाला ही यूँ मान के चलो, तो ऐसे में काजीरंगा को वैसे प्रोटेक्ट करना होता है। अब बात आ जाती है कि टाइगर ब्रीडिंग का क्या सीज़न रहता है। देखो नॉर्मल कंडीशंस में देखें तो एक टाइग्रेस जो होती है वो किसी बच्चे को पैदा करे या फिर बच्चा पे कब अगर पेट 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 से प्रीमेच्योरली पैदा होकर के मरे या फिर कह सकते हैं कि पेट में ही मर जाए, कुछ भी हो जाए, तो उसके बावजूद भी टाइग्रेस 21 डेज़ के अंदर रेडी हो जाती है मेटिंग के लिए। इन शॉर्ट बात ये आ रही है। तो सीज़न का तो देखो इतना ज़्यादा असर है नहीं, पर हाँ ऐसी बात नहीं है कि tigers के बिहेवियर पे कोई असर ही नहीं है सीज़न का। इसका बेस्ट एग्जांपल है रशिया में अगर फार ईस्ट की तरफ चले जाओगे, जापान की तरफ, तो वहाँ पर आमूर tigers मिलते हैं, तो उनकी ब्रीडिंग सीज़न को बहुत ज़्यादा रेगुलेट किया जाता है वहाँ की एक्सट्रीम विंटर्स के द्वारा, ठीक है। तो ऐसे में फिर वो अपनी ब्रीडिंग सीजन को इंश्योर करते हैं उस टाइम पे कि हाँ जिस टाइम पे विंटर्स थोड़ी सी डाउन है, क्योंकि साइबेरियन एरिया है, ठीक है। यही चीज़ देखो हर जगह पे अप्लाई होती है हर एक चीज़ के लिए। हाँ हर एक जो वाइल्ड लाइफ है, इसमें एलिफेंट भी एक एग्जाम्पल है। आपको पता है कि एक ये मेटिंग का टाइम 21 डेज़ में एक तरीके से ऑयस्ट्रस होना, ऑयस्ट्रस का मतलब एक तरीके से वो अट्रैक्टेड फील करती हैं, राइट। और मतलब एक तरीके से वो रिप्रोडक्शन के लिए रेडी हैं, इन शॉर्ट ये कहा जा सकता है, राइट। एलिफेंट्स की बात करें तो कॉर्बेट और राजा जी में एलिफेंट्स की भी कमी नहीं है, पर एक अगर देखा जाए ना कि इनका बर्थ का जो साइकिल चलता है उसमें हमने देखा, आप एक बार ज़रूर देखना एलिफेंट्स से संबंधित है कि एलिफेंट्स का बच्चा ये कितने साल कितने महीनों तक पेट में रहता है, जहाँ तक मुझे ध्यान है अठारह से बाईस महीने तक पेट में रहता है। और इसी वजह से जैसे एलिफेंट का एलिफेंट जब अपने बच्चे को बर्थ देती है एलिफेंटेस, तो उसके बाद में वो खड़े होकर चलना भी शुरू कर देते हैं थोड़ी देर में, क्योंकि वो अंदर बहुत हद तक डेवलप हो जाते हैं। और एलिफेंट से रिलेटेड क्वेश्चन आया हुआ है प्रीलिम्स दो हज़ार बीस में ही था क्वेश्चन, तो ऐसे में इन चीज़ों को आप बिल्कुल इग्नोर मत करना, छोटी छोटी चीज़ें Explained page से क्वेश्चन आपको ज़रूर मिल सकते हैं, कोई डाउट नहीं है। तो बेसिकली हम बात कर रहे थे एलिफेंट की भी, तो वो भी तो पर्टिकुलरली इसी रीजन में घूमते हैं, ये स्पीसी भी कहीं ना कहीं प्रोपोगेट करती है अपने आप को और दूसरा मूवमेंट में रहती है कंटिन्यूसली। तो इनकी ब्रीडिंग की अगर बात करें तो नवंबर और जनवरी के टाइम पे ये नॉर्मली ब्रीडिंग होती है इनकी, और एक, एक से डेढ़ साल का हमने देखा अभी कि बारह महीने से लेके डेढ़ साल का इनका पूरा टेन्योर चलता है, जिसमें वो बच्चा जो इंजेस्टेशन पीरियड जिसको बोलते हैं कि बच्चा जब पेट में रहता है। तो ऐसे में उनकी ब्रीडिंग टाइम भी देखोगे तो विंटर्स में आ रही है, तो मानसून में नहीं आती। तो मानसून के टाइम पे tigers की ब्रीडिंग भी ज़्यादा डिपेंडेंट नहीं करी अगर इंडिया की बात करें पर्टिकुलर। और दूसरी तरफ आप बात करो मानसून के टाइम पे एलिफेंट्स की ब्रीडिंग की बात करें तो भी इतनी कोई प्रॉब्लम नहीं है। पर फिर भी अगर इन टाइगर रिजर्व्स में या फिर नेशनल पार्क्स में विजिट मानसून मंथ में अगर रोक दी जाए तो एक तो क्या होगा कि इनको सबको ये जो जितने भी वाइल्ड लाइफ हैं इनको स्पेस मिल जाएगा, ठीक है। क्योंकि ह्यूमन आप मानो कि कभी सफारी पे जाते हो, सफारी विजिट पे, तो गाड़ी अगर जाएगी रात को घूमने, सुबह जल्दी निकलते हो तो लाइट चलेगी, गाड़ियों की आवाज़ है, कितना ज़्यादा डिस्टर्बेंसेस क्रिएट कर देती है उनके लिए। तो ऐसे में मुश्किलें रही सही में मानसून के आते ही वहाँ पर जो रोड्स हैं, जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर है वो भी डैमेज हो जाता है। बारिश आएगी तो फिर वो बहा ली जाती है सब कुछ, बड़ी बड़ी रिवर्स आते हैं, बड़े बड़े नाले आते हैं, तो ऐसे में बहुत मुश्किलें हो जाती हैं वहाँ पे। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो कॉर्बेट जो पार्क है वहाँ पर एक ये निकलता है धनगढ़ी नाला, ठीक है, रामनगर कॉर्बेट से होते हुए निकलता है, बोले पूरी रोड को बहा देता है एकदम ही, तो ऐसे में रिस्क नहीं ली जा सकती, ठीक है। तो मानसून के टाइम पे नहीं जाना, मेटिंग पर तो इतना असर नहीं डालती, पर उनके लिए एक सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए कि एक तरफ तो रोड ट्रांसपोर्टेशन का लिंकिंग का पूरा ख़त्म हो जाता है सिस्टम, तो ऐसे में जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट्स के जो एम्प्लॉयज़ हैं वो सर्विलियंस रखें, पूरे मॉनिटरिंग कर सकें कि हाँ कितने tigers हैं, कितने एलिफेंट्स हैं, कौन-कौन से रीजन में वो स्प्रेडेड हैं, उनकी काउंटिंग करना, उनकी ज़रूरतों को ध्यान में रखना, और ये मॉनिटरिंग करना कि कहीं कोई इलीगली पोचिंग तो नहीं कर रहा, उनकी हंटिंग तो नहीं कर रहा है। अब मानसून टाइम पे मान लो अब ये, अ, टूरिज़्म को अलाउ कर दें तो टूरिस्ट कार का जाना पहली चीज़ तो वहाँ पर सिचुएशन ही अलाउ नहीं कर रही है। दूसरी चीज़ ये आ जाती है यहाँ पर कि ये जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है ये उस टाइम पे मानसून टाइम में आपको पता है वेजिटेशन कितनी जल्दी ग्रो करता है, और वो भी ट्रॉपिकल जो क्लाइमेटिक रीजन जहाँ पर भी है वहाँ पर तो सबसे ज़्यादा मिलेगा, डेंस फॉरेस्ट होते हैं, तो उनके लिए आना जाना मुश्किल हो जाता है। और फिर उसके बाद में अगर आप टूरिज़्म को अलाउ कर दोगे तो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट तो ज़्यादा फिर टूरिज़्म पे ही ध्यान देने लग जाएगा। तो एक्चुअल में जो मानसून सीज़न होता है उसी टाइम पे पोचर्स क्या है फ़ायदा उठाते हैं कि हाँ इस टाइम पे बड़ी बड़ी घासें हो गई है, हम कहीं पर भी छुप करके और हंटिंग कर सकते हैं, ठीक है ना। तो ये चीज़ भी बड़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है। इस पॉइंट ऑफ व्यू से भी मानसून में अगर टूरिज़्म को बंद करके रखा जाए तो उसका फ़ायदा मिलता है वहाँ पर वाइल्ड लाइफ को। अच्छा, आप टाइगर की क्यों बात करते हो, और भी तो बहुत सारी वाइल्ड लाइफ स्पीसीज़ रहती है ना, उनको भी तो ज़रूरत होती है मेटिंग के लिए, और वो मेटिंग का टाइम होता है उनका मानसून टाइम पे, तो उनको भी डिस्टर्बेंस नहीं होना चाहिए, उनकी भी जो लाइफ है उसमें हैम्पर नहीं होना चाहिए। अब ये तो बात हो गई देखो मानसून की। अब बात करते हैं कर्नाटका के दो नेशनल पार्क्स की जो कि टाइगर रिजर्व्स हैं, नागरहोल और बांदीपुर। बोले यहाँ पर गर्मियों के टाइम पे टूरिज्म को बंद करके रखा जाता है, वजह कि बोले ड्राई डेसिडियस फॉरेस्ट है और सूख जाते हैं, और यहाँ पर आग बहुत लगती है। यहाँ पर एक इन्वेजिव स्पीसी मिलती है घास की, जिसका नाम मैं सही बता रहा हूँ तो लेंटाना कैमरा है, ठीक है। तो उस घास के चलते क्या होता है कि थोड़ा बहुत भी फ्रिक्शन होते ही आग लग जाती है जंगल में, तो गर्मियों के टाइम पे इन दोनों के अंदर टूरिज्म बंद करके रखा जाता है। तो ये जो नाम आ रहे हैं ना, कौन कौन से स्टेट में कौन कौन से नेशनल पार्क हैं, ये नाम आप ज़रूर लिख करके रखोगे, इनमें से क्वेश्चन आ जाता है कई बार, ठीक है। अब देखो ये मैंने बता ही दिया था कि जहाँ पर ऑपरेशन मानसून, जिसके तहत फॉरेस्ट डिपार्टमेंट मानसून के टाइम पे अपनी ड्यूटी ये करता है कि कैसे भी करके पोचिंग ना हो, ठीक है, इलीगल हंटिंग ना हो। पर अगर आप टूरिज्म स्टार्ट कर दोगे तो वो फॉरेस्ट स्टाफ हो क्या होगा, डाइवर्ट हो गया, तो ऑपरेशन मानसून तो धरा का धरा रह गया, और उधर क्या हो जाएगा ना तो टूरिज्म प्रॉपर हो पाएगा और इधर पोचिंग भी करके ले लेके चले जाएंगे जो पोचर्स हैं, ठीक है। और ये आप जरूर देखोगे प्रोजेक्ट टाइगर बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रोजेक्ट टाइगर भी यही कहता है कि मानसून टाइम पे विजिलेंस ज़्यादा रखने की ज़रूरत है, निगरानी रखने की ज़्यादा ज़रूरत है, ठीक है। प्रोजेक्ट टाइगर के बारे में आप ज़रूर पढ़ोगे, बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है ये, इस पर क्वेश्चन बन जाता है। और इसके अलावा देख सकते हो रेनी सीजन का ये मैं बता ही चुका हूँ। मध्य प्रदेश में भी जो बांधवगढ़ और कान्हा टाइगर रिजर्व है वहाँ पर भी देख सकते हो कि जनवरी मार्च के टाइम पे ज़्यादातर आपको देखने को मिलेंगे टूरिज्म, ठीक है। और नॉन टूरिस्ट की बात करो तो सितंबर, ये मानसून वाला सीजन ही रहता है। ये बांधवगढ़ और कान्हा टाइगर रिजर्व, ये भी आप नाम लिख लेना, बड़े इंपॉर्टेंट है। तो ये सारे मुद्दे हमने देखे, ठीक है। नॉइज़ का ये मैं आपको बता ही चुका हूँ, हैबिटेट लॉस बहुत ज़्यादा है, टूरिज्म के चलते बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस होता है वाइल्ड लाइफ को, तो उनको भी प्रोटेक्शन की ज़रूरत है, उनको भी स्पेस दो कम से कम, ये रेस्पाइट देने के लिए मानसून सीजन बहुत ज़्यादा अच्छा है। तो ऐसे में उत्तराखंड के जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट, फॉरेस्ट मिनिस्टर है, उनका जो स्टेटमेंट है वो थोड़ा कंसर्न्स रेज करता है, उसके लिए थोड़ा सा हमने ये देखा। आगे चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है कि भाई अभी सेबी के द्वारा मैंडेट डिक्लेयर किया गया है कि जब तक वैल्यूएशन इस पंजाब नेशनल बैंक की जो हाउसिंग फैसिलिटी है, जिसकी बात हम बार बार कर चुके हैं, पहले भी हमने डिस्कशन किया है कि पंजाब नेशनल बैंक की हाउसिंग फाइनेंस जो है वो अभी इन्वेस्टमेंट अट्रैक्ट कर रही है और उसमें अमेरिका की एक कंपनी है जिसका नाम है कार्लाइल। अब इन्वेस्टमेंट का जो पॉइंट है वो अमाउंट है चार हज़ार करोड़ रुपए और ये चार हज़ार करोड़ रुपए जो हैं वो डिक्लेयर किए गए हैं वहाँ पर उनकी मीटिंग के द्वारा। खुद की मीटिंग हुई है, ईजीएम जो मैंने अभी आपको बताया था, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जनरल मीटिंग, उस मीटिंग के तहत फाइनलाइज किया गया कि भाई एक शेयर हम तीन सौ नब्बे रुपये का बेचेंगे और टोटल अमाउंट के जो शेयर हम रिलीज़ कर रहे हैं वो है चार हज़ार करोड़ के। अब चार हज़ार करोड़ रुपए का अगर इन्वेस्टमेंट यहाँ पर कार्लाइल इस पीएनबी हाउसिंग फाइनेंस में कर देती है तो कार्लाइल के शेयर हो जाते हैं पचास परसेंट से भी ज़्यादा, तो ऐसे में ऑनरशिप हाथ में आ जाती है। तो ये एक सवाल बहुत बड़ा था कि आप अचानक से इतना बड़ा इन्वेस्टमेंट कैसे कर सकते हो। दूसरा, ये जो ईजीएम मीटिंग में पार्टिसिपेट करने वाले इंडिविजुअल्स थे उनके स्टेक्स भी यहाँ पर इन्वॉल्व है कि वो कार्लाइल के इन्वेस्टमेंट लेकर के आ रहे हैं, तो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट आ गया कि बेचने वाला भी वही है और खरीदने वाला भी वही है, बस सरकार को केवल पागल बनाया जा रहा है। तो ये चीज़ क्या हो जाती है, धोखेबाजी वाली बात। तो सेबी ने क्या कहा कि जब तक एक रजिस्टर्ड वैल्यूअर के द्वारा, जो कि इंडिपेंडेंट होगा, उसके द्वारा वैल्यूएशन नहीं कर दी जाती है पंजाब नेशनल बैंक की जो हाउसिंग फाइनेंस का जो सेगमेंट है उसका, तब तक हम कुछ आगे नहीं बढ़ने देंगे। अब इस मुद्दे के अगेंस्ट में देखो, ये जो पंजाब नेशनल बैंक का हाउसिंग फाइनेंस के जो लोग हैं वो जो इन्वेस्टर हैं या फिर जो मेन डायरेक्टर्स हैं वो पहुंचे हुए हैं कहाँ पर, सिक्योरिटी अपीलेट ट्रिब्यूनल में कि भाई सेबी ने हमारी इस प्रोसीडिंग को रोक दिया है। तो हमारे लिए अभी जानना ये है, अब वो फिर सिक्योरिटी अपीलेट ट्रिब्यूनल क्या वर्डिक्ट देगा वो देखने वाली बात है, पर फिलहाल हमारा काम है इस रजिस्टर्ड वैल्यूअर के बारे में जानना। देखो, रजिस्टर्ड वैल्यूअर का मतलब हो गया कि किसी कंपनी की वैल्यू कैलकुलेट करने वाला जो कि रजिस्टर्ड हो। अब रजिस्टर्ड कहाँ पे होगा, वो होगा insolvency and bankruptcy board of India के अंडर में, ठीक है। उसमें भी कंपनीज रूल 2017 जो कि रजिस्टर्ड वैल्यूअर एंड वैल्यूएशन से संबंधित है, उसमें सेक्शन है चार सौ अट्ठावन, उसके तहत इस कंप जो कि कंपनीज एक्ट के तहत है वो इस आई बी आई बी आई में अपने आप को रजिस्टर कराएगा। तो मैं रिपीट कर रहा हूं, कंपनीज एक्ट 2013, एक तो ये ध्यान रखें आप, उसके तहत रूल्स आए 2017 में जिनको बोला जा रहा है कंपनीज रूल्स 2017, जिनका सब सेक्शन है that is registered valuer and valuation. तो इस एक्ट के तहत ये रूल्स हैं। इन रूल्स में सेक्शन चार सौ अट्ठावन में कोई भी इंडिविजुअल या कोई भी entity, मतलब एक ग्रुप भी हो सकता है, वो अपने आप को रजिस्टर करवाएगा एक रजिस्टर्ड वैल्यूअर के तौर पे। अब वो जो रजिस्टर्ड वैल्यूअर की जो लिस्ट है उस लिस्ट में से सेबी जो है वो पिक करेगा, किसी भी इंडिविजुअल को भी पिक कर सकता है या किसी ग्रुप को भी पिक कर सकता है, और ये कहेगा कि ये जो Punjab national housing bank housing finance है ना, इसकी आप वैल्यू निकालो कि एक शेयर की वैल्यू तीन सौ नब्बे रुपये पर, पर, पर शेयर होनी चाहिए या उससे कम होनी चाहिए। तो ऐसे में ये हो गए रजिस्टर्ड वैल्यूअर्स। कौन हो गए? जो कि इसमें इस पूरे प्रोविज़न के अंदर अपनी सारी कंडीशंस को फुलफिल करते हैं। अब बात ऐसी है कि कौन रजिस्टर्ड वैल्यूअर बन सकता है। देखो इसमें एक तो एग्ज़ाम होती है वो पास कर ले, या फिर इन कानूनों इस, इस रूल 2017 के तहत अगर किसी इंडिविजुअल की उम्र 50 साल है नंबर वन, और उसके पास में वो पहले कम से कम 10 वैल्यूएशन असाइनमेंट में काम कर चुका है कि कोई कंपनी है उसके एसेट्स की वैल्यूएशन हो रही थी, काउंटिंग हो रही थी कि हाँ जी कितने रुपए का ये पूरा मटेरियल है उसके पास में, तो एसेट्स की जब काउंटिंग हो रही थी तो 10 में उसने पार्टिसिपेट किया और उन सब की अपनी अपनी वैल्यू अगर देखो दसों में तो कम से कम 5 करोड़ रुपए की तो वैल्यू होनी चाहिए, उससे ज़्यादा का अगर प्रोजेक्ट था तो बहुत ही बढ़िया, ठीक है। और जब आज अगर कोई रजिस्टर्ड वैल्यूअर को उठाया जाता है तो उसके जस्ट पिछले 5 सालों के अंदर भी उन्होंने काम किया हुआ होना चाहिए। तो ये है पूरा रजिस्टर्ड वैल्यूअर के बारे में, होता कौन है और कौन बन सकता है, तो ये है पूरा मुद्दा। समझ गए होंगे इस चीज़ को, और इसी को लेकर के पूरा काम किया जा रहा है। तो ऐसे में आप देख सकते हो कि इंडिविजुअल अगर है तो उसके पास में पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री भी हो सकती है, स्पेसिफाइड डिसिप्लिन जो कि हाँ रेलेवेंट वैल्यूएशन, हाँ कि कौन सी कंपनी, अब यहाँ पर फाइनेंस की हम बात कर रहे हैं तो फाइनेंस से संबंधित उनके पास में ग्रेजुएशन, ये पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री उनके पास होनी चाहिए, तभी तो वो वैल्यूएशन प्रॉपर कर पाएंगे। समझ गए। इसी तरीके से मार्च 31 2021 की बात करें तो अभी तक तीन हज़ार नौ सौ सड़सठ रजिस्टर्ड वैल्यूअर्स हैं, जिसमें से 40 जो हैं वो तो रजिस्टर्ड एंटिटीज़ हैं, मतलब ग्रुप हैं, और बाकी इंडिविजुअल्स हैं। तो ऐसे में इंडिपेंडेंट रजिस्टर्ड वैल्यूअर्स हैं वो फिर बाद में चेक करेगा। अच्छा, अब कभी भी कोई रिपोर्ट अगर ये बनाता है रजिस्टर्ड वैल्यूअर तो वो क्या-क्या ध्यान रखेगा? तो सबसे पहली चीज़ तो ये रजिस्टर्ड वैल्यूअर काम किस में करेगा? कंपनीज एक्ट रूल 2017 के तहत, नंबर वन। नंबर टू, ग्यारह की एस्पेक्ट्स के ऊपर वो अपनी रिकमेंडेशन देगा, उनको ध्यान में रख करके अपनी रिपोर्ट देगा। सबसे इंपॉर्टेंट हो जाता है कि उसका कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट नहीं होना चाहिए। कैसे? इंडिपेंडेंट जो वर्ड लिया ना वो इसीलिए लिया है कि अगर कोई बंदा किसी भी कंपनी की वैल्यूएशन कर रहा है और उस बंदे के उस कंपनी में शेयर्स हैं तो वो तो अपनी अपने शेयर्स की वैल्यू बढ़ाएगा ना। 390 ही क्यों, वो तो 500 या 1000 रुपये पर शेयर के हिसाब से भी बता सकता है, क्योंकि खुद के शेयर बिकेंगे और खुद की चीज़ की मोल कम कम कौन लगाता है जी, है कि नहीं? तो ऐसे में इंडिपेंडेंट होना चाहिए। तो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट से संबंधित उसको डिस्क्लोज करना पड़ेगा कि मेरा इस कंपनी से कोई लेन देन नहीं है। फिर वैल्यूएशन के पर्पज़ में प्रॉपर इन्फॉर्मेशन के बारे में बताना होगा कि हाँ मैंने ये जो वैल्यूएशन की है ना, इसके पीछे ये ये सोर्सेज हैं, यहाँ से मैंने इन्फॉर्मेशन ली है और ये प्रोसीजर मैंने फॉलो किया है, ये मेथोडोलॉजी फॉलो की है, इन्फ्लुएंस क्या है क्या नहीं है, वो सारी चीज़ें देखी जाएंगी इन ग्यारह की एस्पेक्ट्स में। तो ये है पूरा का पूरा रजिस्टर्ड वैल्यूअर का कॉन्सेप्ट, ध्यान रखेंगे आप। आगे चलते हैं। नेक्स्ट आ गया, बीजेपी के एमपीज ने अभी रिमार्क किया है कि हाँ जी नॉर्दर्न वेस्ट बंगाल है उसको स्टेटहुडशिप दे दी जाए। तो नॉर्थर्न वेस्ट बंगाल तो ये देखो, ये सेफ्रॉन कलर में जो दिखाया हुआ है वो है ही आपका, और वेस्ट बंगाल यहाँ से आप देख सकते हो ये रेड कलर वाला है। इसके अलावा अलग अलग मूवमेंट यहाँ पे चल पड़े हैं, जिनमें मेन तो ये दार्जिलिंग हिल वाला जो रीजन है, ठीक है, इस वाले रीजन में यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पे है ये हिमालयन माउंटेन्स है, उसी का एक्सटेंशन है, उसी का पार्ट है ये दार्जिलिंग हिल्स। खैर आ जाइए, ये देखिए दार्जिलिंग यहाँ पे ये डिस्ट्रिक्ट है ही। ओके, खैर देख लेते हैं पहले कब कब बातचीत हुई है इस तरीके की, क्या ये पहली बार है या पहले भी हो चुका है। देखो गोरखालैंड मूवमेंट शुरू होता है कब, नाइनटीन एटीज़ में, उसके बाद में स्टैब्लिश कर दिया जाता है उस, और उसको लीड कौन करता है, गोरखा नेशनल लिबरेशन फ्रंट, जिसका लीडर कौन था, फाउंडर कौन था, सुभाष घिसिंग। वो लगातार डिमांड कर रहे थे कि हमारे यहाँ पर बेसिक कम्युनिटीज़ नहीं है, ना तो इलेक्ट्रिसिटी है, ना हेल्थ केयर है, ना स्कूल्स हैं, ना जॉब्स हैं, बोले इनकी फैसिलिटी हमें प्रोवाइड करो। एजिटेशन की पीक आती है 1985-86 में, जब 1200 लोगों की डेथ होती है। रिजल्ट क्या होता है, दार्जिलिंग गोरखा हिल काउंसिल नाम से 1988 में एक entity स्टैब्लिश कर दी जाती है। उसको 23 साल तक कुछ ना कुछ ऑटोनॉमी दे दी जाती है कि हाँ आप अपने रीजन को अपने हिसाब से चलाओ। फिर 2007 की अगर बात करें तो स्टेटहुड की डिमांड फिर से आती है, जब घिसिंग, जो कि यहाँ पर हमने देखा सुभाष घिसिंग, उसके साथ में बिमल गुरुंग भी था, तो उसने अब लीडिंग लीड करनी शुरू कर दी। और ये जो जी एन एल एफ, जिसका नाम है गोरखा नेशनल लिबरेशन फ्रंट, जिसने डिमांड शुरू की थी कि हाँ हमें गोरखालैंड चाहिए, सेपरेट स्टेट चाहिए, तो वो अब डिमांड रीसर्फेस होती है और एजिटेशन 2011, 2013, 2017 में राइज पे रहते हैं। 2011 की बात करें तो गोरखा टेरिटोरियल एडमिनिस्ट्रेशन फॉर्म किया जाता है और इसमें देखो दार्जिलिंग और कालिम्पोंग एरिया जो है वो आ जाते हैं। अब यहाँ पे देखो दार्जिलिंग और ये कालिम्पोंग, ये वाला रीजन, इन दोनों के लिए एक अलग से गोरखा टेरिटोरियल एडमिनिस्ट्रेशन फॉर्म कर दिया जाता है 2011 में, ठीक है, जो कि रिप्लेस कर देता है डी जी एच एस, जो कि पिछली ये स्टैब्लिश हुई थी ना डी जी एच एस, यहाँ पे ये देखिए दार्जिलिंग गोरखा हिल काउंसिल जो कि स्टैब्लिश हुई थी 1988 में, उसको अब रिप्लेस कर दिया गया किसके द्वारा, इस 2011 वाली टेरिटोरियल एडमिनिस्ट्रेशन के द्वारा। अब आप देखो गुरुंग जो है वो जी टी ए से रिजाइन कर देता है 2011 में और लगातार फिर से डिमांड करनी शुरू कर देता है। फिर मुद्दा आ जाता है 2017 में। 2017 में 104 दिन का शटडाउन होता है, आपको पता होगा, याद हो तो बहुत ज़्यादा कॉन्फ्लिक्ट हुए थे जिसमें फिर लगातार, और इसमें सबसे बड़ा मुद्दा वो था कि बंगाली लैंग्वेज को इम्पोज करना शुरू कर दिया था गोरखाज पे। अब गोरखाज क्या है, देखो अकेले कोई यहाँ पर तो रहते नहीं है, ए, क्या नाम है इसका, नॉर्दर्न वेस्ट बंगाल में। गोरखा सिक्किम में भी रहते हैं, नेपाल में भी रहते हैं और थोड़े बहुत आपको इधर भूटान साइड में मिल जाएंगे और इधर बिहार वाले रीजन में मिल जाएंगे। तो ऐसे में ग्रेटर गोरखा की भी कई बार डिमांड उठती रहती है, तो ये भी एक मुद्दा है। इसमें फिर दार्जिलिंग हिल वाली जो बात है वहाँ पर वायलेंट एजिटेशन होता है, फिर कैसे जैसे करके सेटलमेंट होता है। अब होता क्या है, फिर तृणमूल कांग्रेस को ये गुरंग जो है वो तृणमूल कांग्रेस की तरफ जाले चले जाना शुरू कर देते हैं और अभी आपको पता है बीजेपी को अच्छी खासी जीत मिलती है, लोकसभा सीट से तो पहले जीत के आ जाती है बीजेपी दार्जिलिंग से, और रही सही में अभी आपको पता ही है जो असेंबली इलेक्शन हुए हैं तो बीजेपी को फिर से बोलने का मौका मिल गया। तो एक तो हो गया गोरखालैंड मूवमेंट वेस्ट बंगाल में, दूसरा है कमतापुर मूवमेंट। इस मूवमेंट में भी कुछ कम्युनिटी का राज, कुछ राजबोंगसी कम्युनिटी का एक इंडिविजुअल जो कि शेड्यूल्ड कास्ट है वेस्ट बंगाल में, वहाँ से बिलोंग करता है। यहाँ पे देख सकते हो ये कूच बिहार भी यहाँ पर है, वेस्ट बंगाल का डिस्ट्रिक्ट। एक सेकंड में बताता हूँ, ये देखिए कूच बिहार यहाँ पर है, ठीक है। जैसे असम में एंटर होते हो तो उस टाइम पे आ जाता है। ये मैप आप ज़रूर ध्यान से देखोगे, ठीक है। तो ऐसे में यहाँ पर भी कूच बिहार में भी एक डिमांड होनी शुरू हो जाती है, जिसमें कमतापुर, कमतापुर का मतलब हो गया वहाँ आसपास के जो लोग इस कमता कम्युनिटी से जो बिलोंग करते हैं, बोला उनको हम एक साथ इंटीग्रेट करेंगे, जिसमें Northern Bengal के आठ डिस्ट्रिक्ट आ गए, जिसमें कूच बिहार वाला रीजन भी आ गया। इसके अलावा असम के भी कोकराझार, बोंगई, बोंगई गाँव, धुबरी और गो, गोलपारा, ये डिस्ट्रिक्ट को भी साथ में लेना था। और बिहार का किशनगंज भी था और नेपाल का जापा भी आ गया। ये देख सकते हो आप ओवरऑल इसकी पूरी डिमांड हो रही है। इसको मिला दो आप, ठीक है, इस वाले रीजन को यूं करो, यूं मिला दो आप, ये इधर से यूं जा करके ऐसे, ये है पूरा रीजन, ठीक है। ये है आपका कमतापुर, यहाँ पर डिमांड की जा रही है कमतापुर की। इसी तरीके से ग्रेटर कूच बिहार की डिमांड भी की हुई थी 1998 में। उस टाइम पर greater Cooch Behar people people's association GCPA, उसके जनरल सेक्रेटरी जिसका नाम है बंसी बदन बर्मन, वो भी लगातार डिमांड कर रहा था। उसमें मेन क्या था कि Northern Bengal के जो जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं वो, और साथ में असम के कोकराझार और बोंगई गांव और धुबरी, इन स्टेट्स इन डिस्ट्रिक्ट्स को हम मिला करके अलग से करेंगे। अब देखो कूच बिहार की बात करो तो ये किंगडम हुआ करता था, ठीक है। अब इसका 1949 में India में इंटीग्रेशन हो जाता है, सी कैटेगरी में डाल दिया जाता है पहले तो, फिर इसको बाइफर्केट करके कुछ हिस्सा तो वेस्ट बंगाल को दे दिया, कुछ हिस्सा असम को। तो उसी लेगेसी को कंटिन्यू करना चाहते हैं वहाँ के लोग कि स्टेटहुडशिप ले ली जाए वहाँ पर, ठीक है। आगे चलते हैं। नेक्स्ट अगर फाइनल स्पोर्ट्स पेज की बात करें तो सीधी सी एक न्यूज़ है छोटा सा, एक तो ये कि बजरंग पूनिया की नी में इंजरी हुई है। तो बजरंग पूनिया बेसिकली एक रेसलर हैं, एक तो ये ध्यान रखेंगे आप। दूसरी इंपॉर्टेंट न्यूज़ आ जाती है आपके लिए कि T twenty international world cup कब होने वाला है, कहाँ से, तो सत्रह अक्टूबर से यूएई में होने के चांसेस हैं, एक ये न्यूज़ है।
तीसरी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है कि India की जो विमेंस टीम है 10 मीटर एयर पिस्टल की जो टीम है वर्ल्ड कप में उनको ब्रॉन्ज मिला। अब उसमें टीम में तीन इंडिविजुअल्स हैं, एक का नाम है मनु भाकर, एक का नाम है यशस्विनी सिंह देसवाल, एक है राही सरनोबात। इन तीनों ने मिलकर के 10 मीटर की जो एयर पिस्टल राइफल का कंपटीशन था उसमें ब्रॉन्ज मेडल जीता है, ठीक है। और ये कंपटीशन हुआ कहाँ पे? ओसीजेक में, ठीक है। तो देखिए डिस्कशन में इतना ही था और बाकी राजस्थान की एक न्यूज़ बच रही है जिसमें हमने देख ही लिया था कि हाँ जो लैंड एलोकेशन की पॉलिसी है उसमें चेंजेस किए जा रहे हैं। तो उसमें क्या किया जा रहा है, उसमें सिंपल सा ये है कि मान लो कोई भी पब्लिक ऑफिस खोलना है तो उस ऑफिस के लिए लैंड एक्विजिशन दे दी जाए राजस्थान सरकार के द्वारा, ये किया जा रहा है प्रोविजन। ओके, तो डिस्कशन में इतना ही है। Thank you very much for watching this video. Thank you.